हलो अब्रीबडी इस दिग्रास सिंग राजपूत वेलकम तो मैगनेट ब्रीन्स इस वीडियो में क्या पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में पढ़ेंगे स्केच के बारे में स्केच क्या चीज होती है यह मैं आपको समझाऊंगा उससे पहला थोड़ा सा हम कनेक्ट करते हैं ह इस चीज का मैप बन जाएगा अब यह मैप में बताता जो है तो एक संटीम्ट कितना कितना डिस्टेंस रिप्रेजन्ट करता है मानों कि 10,000 किलोमेटर ब्रेजन्ट करना है suppose ठीक है दस हजार तो बहुत जाद हो जाएगा एक हजार ले लेते चलो एक संटीमेटर एक हजार किलोमेटर रिप्रेजेंट कर रहा है तो वो scale कर सकते हैं मैप में इतनी जगा है मतलब अगर ये 4 संटीमेटर है तो 4000 किलोमेटर हो गए तो मैप पर आप चीजों को scale कर रहे हैं ठीक है अब sketch जो होता है तो sketch भी एक तरह का map होता है map से अलग नहीं है sketch समझना है इस चीज़ को map से अलग नहीं है लेकिन बिल्कुल जो map अभी तक हमने पढ़ते हैं large scale पर जो components होते हैं distance, direction, symbols पर उन से अलग होता है लेकिन map थोड़ा सा अब क्या चीज़ है ये समझी इसे, तो map जो होता है sketch जो होता है तो ये होता है ये मैंने अपने हातों से sketch एक बनाया है ठीक है अब ज़रा surprise मत होना है मैंने नीनी बनाया है ठीक है लेकिन तो आप सोचरोंगो sketch map पढ़ने वाले हैं तो sketch is a drawing mainly based on memory and spot observation and not to scale यह line underline कर लो बस and not to scale यह important है यह differentiate करती है जो map हमने पढ़ते आया भी conventional map जो होते हैं और यह sketch map होने वाला दोनों में difference यह रहने वाला है not to scale sketch क्या होता है sketch एक drawing बना रहे हो आप based on the memory and observation मतलब आपको जितना ध्यान रहेगा जितने आपना observe किया था यह sketch भी तो ऐसे बनाते हैं सामने इंसान को इठा देते हैं इस देखते जाते हैं उस तरह से जगास से दूसरी जगा जाना था मुझे रास्ता नहीं पता हैं तो एक दादाजी थे उन्होंने मुझे पथाया थी उनुन ने बिठा कि क्या क्या जमीन के उपक से पूरा गाओं बना दिया अब उन्होंने क्या बोला कि यह ताउ penn की घर से सीध्य जाना हंनुमान हनुहान मंदिर के पास से पीछे मुणने के बाद में वहां पे इस हाइगी तो स्कूल का नगाने के बाद में क्या करना आ तुम्हें फिर यहां जो बड़ी हमली इसे इस इस तरफ जाना है ठीक है मुझा कि ऐसी रास्ता बता तो इधर से कोई तो नहीं वहला रास्ता ही नहीं ऐसा ठीक चलो तो ओह हो पुर गाउं ही चले गया ठीक है तो यह क्या हो गया यह उन्होंने ऑब्जर्वेशन के बीसिस पे उनको जो जहाने कि यहां गाउं में ऐसे ऐस हो सकता है distance कम भी हो सकता है वह सारी चीजय हो सकती है लेकिन आपको एक आईडेया मिल जागा कि पहला रोड घू हो आपको और यहां घाना है तीसर अजल रोड पे आपको i deg F चोथे रोट पे आपको ऐसा ठीक है तो यह क्या होता है जिस तरह से जो memory और spot observation के basis पे जो आप एक map त्यार करते हो उसे sketch map कहा जाता है as simple as that जो मैं आपको समझा दिया ठीक है sketch is a rough drawing जिस आप यहां पे देखो के तो आपको ध्यान रहे कर कि यह यह नदन लाइट पॉलेटिक निक होता है कि टीचर्स कॉलेज होता है फिर वहां से एक रास्ता निकलता है फिर वहां से high school आती है यहां एक hospital है तो आप जो क्या करते हो बैठे बैठे ऐसा बना देते हो न मैप वह होता है sketch map simple सी चीज़ बस इतना ही तो this was all about the sketch I hope आपको समझ में आए कि sketch map क्या होते है अब next video lecture में हम जो last topic है आपका वो क्या है plan वाला तो plan maps क्या होते है plan होता क्या है वो सारा सब कुछ में आपको next video lecture में समझाने वाला हूं clear यहां तक किसी प्रकार का doubt है तो feel free to ask in comment section till then stay connected keep learning thank you thank you very much